आज की इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश के नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री मोहन यादव के विषय में जानेंगे। तो मोहन यादव पर संस्कृत भाषा में निबंध देखेंगे तो सामान्य बातें आप सभी जानते होंगे, इनका नाम मोहन यादव है। ये मध्य प्रदेश के नए नए अभी अभी बने मुख्यमंत्री। 25 मार्च उन्नीस सौ छप्पन में इनका जन्म हुआ उज्जैन मध्य प्रदेश में। इन्होंने BSc, LLB, MA, MBA, PhD किया है। इनकी एज है 57, ओबीसी कैटेगरी के और इंडिया के सिटीज़न तो होंगे ही। ये एक राजनीतिज्ञ हैं, पेशे से बीजेपी के हैं और इनके जो पिता हैं उनका नाम है पूनम चंद, माता का नाम है लीलाबाई यादव, पत्नी का नाम है सीमा यादव। इनके दो बेटे और एक बेटी हैं। इनकी कुल संपत्ति बयालीस करोड़ है, यानी ये बयालीस करोड़ के मालिक हैं। तो चलिए देखते हैं मोहन यादव पर संस्कृत भाषा में निबंध। तो यहाँ चलिए स्टार्ट करते हैं। मध्य प्रदेश नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री श्री मोहन यादव अस्ति, यानी मध्य प्रदेश के नवनिर्वाचित जो मुख्यमंत्री हैं वो मो, मोहन यादव हैं। तस्य जन्म उन्नीस सौ छप्पन तमे वर्षे मार्च मासस्य पच्चीस दिनांके अभवत्। इनका जन्म 25 मार्च को 1956 में हुआ था। तस्य जन्म स्थल मध्य प्रदेश से उज्जैन नगरम अस्ति। उनका जो जन्म स्थल है वो मध्य प्रदेश का उज्जैन नगर। यहाँ पे माँ हलंत आएगा, नगरम में आप कुछ इस तरह लिख लीजिए, ना ग र और माँ हलंत। तस्य आयु 57 वर्ष अस्ति, तो उनकी आयु यहाँ पे बताई गई कि उनकी आयु 57 वर्ष है। तस्य पिता पूनम चंद्र यादव अस्ति, उनके जो पिता हैं वो पूनम चंद्र यादव हैं। माता लीलाबाई हैं। उनकी जो भार्या, भार्या यानी होता है वाइफ या पत्नी, तो सीमा यादव है। उनकी कुल संपत्ति बयालीस करोड़ यानी 42 करोड़ है उनकी कुल संपत्ति। तस्य राजनीतिक दल, यहाँ ये कुछ नहीं आएगा। उनकी जो राजनीतिक दल है वो भारतीय जनता पार्टी है, यानी बीजेपी के भी नाम से जानी जाती। मोहन नस्य जाति अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी अस्ति। जो मोहन है उसकी जाति अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी है और मध्य प्रदेश की बावन प्रतिशत जनसंख्या ओबीसी है, शायद इसको देख के मैंने बनाया। तस्य एक पुत्र द्वौ पुत्री, यहाँ आएगा उनकी दो पुत्री हैं, एक पुत्र और दो पुत्री हैं। मोहन महोदय शिक्षा बीएससी, एलएलबी, एमए, एमबीए, पीएचडी च सन्ति। तो मोहन जो महोदय हैं इनकी जो शिक्षा है वो संति लिख दीजिएगा इसके लास्ट में, ये गलत लिखा हो तो वो बीएससी, एलएलबी, एमए और पीएचडी ये सब उन्होंने किया। सब भारत से नागरिक अस्ति, यानी कि वे भारत के नागरिक हैं। तो ये है आपका निबंध। और यदि आपको प्रॉपर वे में लिखने के लिए चाहिए तो यहाँ से आप देख के भी लिख सकते हैं। So at last, thanks for watching the video. Please share the video as much as possible with your friends and classmates.